जीवन में समस्याओं का दौर खत्म होना चाहिए। अब हमें सत्य का ज्ञान प्राप्त होना चाहिए। दुख, दर्द और गमों से छुटकारा मिलना चाहिए। अब हमें खुशियां ही खुशियां और जीवन में शांति मिलनी चाहिए। हमारे कार्यक्रम से प्यार है तो अभी सब्सक्राइब करना चाहिए। मेरे प्रिय शिष्यों, साधकों और आज के सभी नवीन दर्शकों, स्वागत है आपका जन्म kundali vishleshan के इस विशेष कार्यक्रम में। देखिए, दुनिया में बहुत सारी तकलीफें हैं और अगर खोजा जाए तो अच्छाइयां भी बहुत हैं। कई बार आपने हिंदी फिल्मों में तो जरूर देखा होगा जिसमें कोई इंसान अपनी एक लड़की से दो एक्टर प्यार करते हैं, एक कुर्बानी दे देता है। कई बार आपने ये भी देखा होगा कि फिल्मों के अंदर जब कुछ लोग ड्रग्स का व्यापार करते हैं और एयरपोर्ट पर लेकर आके इस एक इंसान ने जो पैकेट था वो किसी और के बैग में डाल दिया, बाहर जाकर उससे पैकेट ले लिया या घर का पीछा किया। ऐसे बहुत सारे सीन हमने देखे हैं। ऐसा ही कुछ सीन आज आप इस kundali vishleshan में भी देखेंगे। एक पिता जो बड़ी मेहनत मशक्कत करके गांव, पंजाब के ठेठ गांव से उठे हुए व्यक्ति, जैसे तैसे मेहनत करके पहुंच गए लंदन। पंजाबी लोगों को थोड़ा सा वैसे भी क्रेज भी है बाहर जाने का और उनकी फैमिली मेंबर्स काफ़ी बाहर रहते हैं, तो वैसे भी उनका मन करता है कि हम बाहर चले जाएं, काम भी करें, मेहनती तो होते ही हैं। इन्होंने भी टैक्सी चलाने का काम किया। तकरीबन 16 घंटे हर रोज ये टैक्सी चलाते, जैसे तैसे करके अपना पंजाब का कर्जा दूर किया, अपने भाई बहनों की शादियां की। 45 साल और 5 महीने की सिर्फ उम्र है, लेकिन इन्होंने अपनी पढ़ाई लिखाई छोड़ के जल्दी ये काम धंधे में लग गए और तकरीबन 17-18 साल से ये इंग्लैंड में ही है। बड़ी मेहनत मशक्कत करके अपनी जरूरतों को त्यागा और ये सोचकर कि अपने बच्चों के लिए, अपनी फैमिली के लिए सब कुछ करेंगे, और किया भी सही। इधर इनका बच्चा, जो कि इनकी शादी जल्दी हो गई तो बच्चे भी जल्दी हो गए, बच्चा भी आज 25 साल और 8 महीने का हो चुका है और वो बेटा भी जो है इंग्लैंड तो चला ही गया। इनके परिवार वाले सब वहीं रहते हैं, ईस्ट लंदन में रहते हैं। अब होता क्या है कि बेटा निकल गया बिगड़ैल और ड्रग्स, शराब, लड़कियों से चक्कर, ऐशो आराम की जिंदगी, पिताजी पैसा कमा रहे हैं, खुद ने पढ़ाई लिखाई कुछ खास की नहीं और हमेशा सिर्फ फैशन में ही लगा रहा। वो जवानी क्या जिसकी कोई कहानी ना हो, ये इसने कहीं से सुन लिया होगा और कहानी बनाने में लग गए। उस चक्कर में कई बार पुलिस ने पकड़ा, एक दो बार ये बचते फिरते निकले। एक दिन की बात है कि पिता और पुत्र दोनों अपनी टैक्सी में घर आ रहे थे और बेटे के पास ड्रग्स थी। यहां पर पुलिस उसे ट्रेस कर ही रही थी इस लड़के को, और पुलिस को गाड़ी की इत्तला मिलती है और वो वहां गाड़ी रोकते हैं। बेटे को लग जाता है बैठे बैठे कि मेरे जो है वो ड्रग्स मेरे पास अगर पकड़ी गई तो मैं जिंदगी भर के लिए चला जाऊंगा।
तो उसने क्या किया कि अपने पिता के पास साइड में वो ड्रग्स कार के अंदर डाल दी। जब पुलिस ने उसे बाहर निकाला तो उसके पास कुछ मिला नहीं, उन्होंने गाड़ी की तलाशी ली, ड्रग्स निकली। अब यहाँ पर बेटे ने हिंदी में कहा, क्योंकि पुलिस वाले सारे अंग्रेज थे, इंग्लिश जानते थे, उसने अपनी पंजाबी लैंग्वेज में कहा कि पिताजी मैं ये काम करता हूँ, मुझसे गलती हो गई, अब आप इस जुर्म को कबूल कर लो। पिता ने सोचा कि मैं अपनी जिंदगी को दाव पर लगाता हूँ और अपने बेटे की जिंदगी को बचा लेता हूँ। और इसी कश्मकश जद्दोजहद में पिता 10 साल की कैद काट रहे हैं और अब पूरा परिवार दुखी है, परेशान है। इकलौता साधन जो काम धंधा करके पैसा लाते थे, घर चलता था, वो आज जेल में। बेटा जो अपने आप को कोसता भी है कि मैंने क्या कर दिया, मेरी मां को जीते जी इस उम्र के अंदर मैंने इतना बड़ा कलंक दे दिया, अब मैं क्या करूं। बेटा सुधरने की थोड़ी बहुत कोशिश कर रहा है, वो लोग लीगल सहारा भी ले रहे हैं, लेकिन मां भी ये नहीं चाहती कि बेटा इस बारे में बोले कि मैं ही ये काम करता था। ऐसी बहुत सारी चीजें हैं। अब हम पिता और पुत्र दोनों की कुंडली का विश्लेषण करेंगे। आइए देखते हैं कि पिता की कुंडली में क्या है graho ka khel. इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर जो 4 नंबर की कुंडली देख रहे हैं, ये कर्क लगन के पिता की कुंडली है। लगन के लॉर्ड चंद्रमा इमोशनल सेंटिमेंटल भावुक किस्म के लोग बनाते हैं। लग्नेश का इलेवंथ हाउस में जाना, जहां 2 नंबर लिखे हुए कुंडली का इलेवंथ हाउस होता है जो इनकम का हाउस होता है, वह शनि विराजमान है। और जितने भी लोग iron, chemicals, petrol, oil, building material, transportation, building construction, liquor, coal और प्रॉपर्टीज का काम करते हैं, वो शनि उसमें इन्वॉल्व होता है। तो ट्रांसपोर्टेशन में मैंने थोड़ा सा जोड़ दिया था, यानी ये गाड़ी चलाने का काम करते हैं। इनकम हाउस में शनि बैठना उसका काम कराए। शनि और चंद्रमा का विष दोष घोर संघर्ष करवाता है इंसान को। जितने भी लोग लीगल कॉम्प्लिकेशन, जेल, कोर्ट कचहरी, मुकदमा, पैसा फंसना, नुकसान, धोखा, अपमान, वो सारा डिपार्टमेंट विष दोष का जो इनकी कुंडली में बना हुआ है। पिछले 26 जनवरी 2017 से इनको शनि की ढैया शुरू हुई, उसके बाद से ये अपनी जिंदगी को तबाह करने पर तुले हुए हैं, यानी इनको जेल हो गई थी। शनि की तीसरी दृष्टि लग्न पर है, जो मानसिक अशांति और संघर्ष भरपूर देते हैं। ट्वेल्थ हाउस की बात करते हैं, जो विदेश यात्रा और कोर्ट कचहरी का भी है। ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड बनते हैं बुध, वो फिफ्थ हाउस में विराजित है। अब ये किसकी वजह से जेल गए? बेटे की वजह से। तो ये विदेश यात्रा और साथ में कोर्ट कचहरी, लीगल कॉम्प्लिकेशन, जेल के घर के लॉर्ड ही बुध बनते हैं, जो संतान के घर में बैठ गए और षडाष्टक दोष बन रहा है। ऐसे ये जरूरी नहीं कि सबकी कुंडली में ऐसा होगा तो सब जेल ही जाएंगे, जीते जी जेल मिल जाती है। बच्चे ऐसे ऐसी हरकतें करते हैं कि मां बाप खून के आंसू रोते हैं। क्या सोचकर मां बाप अपने बच्चों को पाल पोस कर बड़ा करते हैं और बच्चे नालायक निकलते हैं। बहुत सारी दुनिया में मैंने ऐसी ऐसी चीजें देखी, यहां पर भी यही काम बच्चे ने किया है। बुध फिफ्थ हाउस में विराजित है और फिफ्थ हाउस के लॉर्ड मंगल थर्ड हाउस में विराजमान है, जहां पर 6 नंबर लिखे हुए वहां मंगल और शुक्र की युति है थर्ड हाउस में, और साथ में फोर्थ हाउस व इलेवंथ हाउस के लॉर्ड शुक्र के साथ बैठना एक प्रकार से वीक पॉइंट बनता है। यहां पर बुध मंगल का परिवर्तन राजयोग जरूर बन रहा है, लेकिन वो राजयोग कोई काम का नहीं, क्योंकि षडाष्टक दोष का राजयोग परिवर्तन कोई काम का नहीं होता है।
इलेवंथ हाउस में विराजित शनि की सातवीं दृष्टि संतान के भाव पर है। विष दोष की दृष्टि संतान के भाव को देख रहे हैं, दो से आठ की तरफ ही एरो जा रहा है, यानी जहर की तरफ देखा है। सिक्स हाउस में विराजित गुरु राहु की सातवीं दृष्टि ट्वेल्थ हाउस पर है। बृहस्पति और राहु का चांडाल दोष, और यहां पर राहु नीच राशि के जो विदेश यात्राओं के घर को देख रहे हैं, गुरु ने देखा इसलिए वहां इनकम करवाई, और राहु ने देखा तो सब कुछ बर्बाद करने का काम कर दिया। इसीलिए मैं कहता हूं कि बचपन में ही दोषों के उपाय कर लेने कर लेने चाहिए। वो हम सब करते नहीं है क्योंकि हमें तो लेट जगना है थोड़ा सा। यहां पर एक और इंपॉर्टेंट बात है कि सिक्स हाउस के लॉर्ड गुरु जो कि सिक्स हाउस में स्वग्रही होकर राहु के साथ चांडाल दोष तो बना ही रहे, ट्वेल्थ हाउस में विराजित केतु की सातवीं दृष्टि भी सिक्स हाउस पर है और थर्ड हाउस में विराजित मंगल की चौथी दृष्टि भी सिक्स हाउस पर है। यहां फोर्थ हाउस जहां सात नंबर लिखा हुआ वहां पर सूर्य विराजमान है जो नीच राशि के हैं। जितने भी लोगों को लीगल कॉम्प्लिकेशन हुआ है उसमें सूर्य भी काफी हद तक इन्वॉल्व होता है। अभी आपको शनि की ढैया चल रही है जो कि 26 जनवरी 2017 से लेकर 24 जनवरी 2020 तक रहेगी। वर्तमान में शनि की ही दशा है, उसी में ही संतान के जो मैंने आपको बताया पोजीशन, उसी के लॉर्ड बुध की दशा चल रही है जो कि 17 मई 2019 तक चलेगी। यहां तक मैं ये समझाना चाहूंगा कि यह समय आपके लिए बिल्कुल खराब है। 24 जनवरी 2020 के बाद कुछ हद तक आपके जेल से निकलने के चांसेस बनेंगे। हो सकता है कि आपको कुछ ऐसी मोहलत मिल जाए, कुछ भी इस प्रकार। मुझे इंग्लैंड का कानून तो इस ड्रग्स का पता नहीं है, लेकिन मुझे शनि का कानून काफी हद तक पता है, इसलिए कुछ रास्ता जरूर निकलेगा जो आपके लिए बहुत कारगर साबित होगा। अब बात करते हैं उस बेटे की जिस वजह से पिता जेल में चले गए और बेटे को अब समझ में आ रहा है कि मैंने क्या गलती की है। 25 साल और 8 महीने के युवक, देखते हैं उनकी कुंडली क्या कहती है। इस वक्त आप कन्या लगन की जो कुंडली देख रहे हैं वो इनके बेटे कुंडली है। लग्नेश बनते हैं बुध जो टेंथ हाउस में विराजमान है, और टेंथ हाउस के लॉर्ड यहां पर बनते हैं चंद्रमा, वो भाग्य स्थान में विराजमान है। इलेवंथ हाउस में देखिए सेकंड हाउस और नाइन्थ हाउस के लॉर्ड शुक्र और साथ में ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड सूर्य विराजमान है। इससे एक प्लस पॉइंट ये बनता है कि ये इलेवंथ हाउस में जाना अपने आप में पुण्य फल प्राप्ति अर्थम, यानी पिछले जन्म में हमने अच्छे कर्म किए थे इसलिए अच्छे योग बने। इलेवंथ हाउस के लॉर्ड चंद्रमा का भाग्य स्थान में जाना और वहां पर आप देखिए नाइन्थ हाउस में वो भी थर्ड हाउस और एट्थ हाउस के लॉर्ड मंगल के साथ विराजमान होना अपने आप में एक बहुत सुंदर राजयोग बनता है। यहां पर चंद्रमा शुक्र का परिवर्तन राजयोग, सूर्य बुध का बुध आदित्य योग, शुक्र बुध का लक्ष्मी नारायण राजयोग, नाइन्थ हाउस में चंद्र मंगल के महालक्ष्मी योग की जो युति बन रही है, ये सारे अपने आप ही बड़े राजयोग हैं। इसमें एक ही वीक पॉइंट है कि चंद्र मंगल की युति कई बार प्यार, इश्क और मोहब्बत, ड्रग्स, गलत काम, दो नंबर का काम, उल्टे सीधे कामों से ज्यादा जोड़ते हैं।
इसका मतलब ये नहीं कि सबके साथ ऐसा होगा, लेकिन कुछ हद तक ऐसी स्थिति ज़रूर बनती है। फोर्थ हाउस में विराजित राहु की नौवीं दृष्टि ट्वेल्थ हाउस पर है, जहाँ पर बृहस्पति राहु का परिवर्तन ये जो दृष्टि संबंध है। और नाइन्थ हाउस में विराजित मंगल की भी चौथी दृष्टि ट्वेल्थ हाउस में, जिस वजह से विदेश गए। हालाँकि जाना तो इनको जेल में चाहिए था, लेकिन इनकी वजह से पिता चले गए। वो क्यों गए वो मैं बता चुका हूँ। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात है कि सिक्स हाउस के लॉर्ड बनते शनि, वो फिफ्थ हाउस में विराजमान है और स्वग्रह विराजमान और वक्री होकर विराजमान है। ट्वेल्थ हाउस में विराजित गुरु की सातवीं दृष्टि भी सिक्स हाउस पर है। ये एक कारण ऐसा बनता है जो आपको बचाने का पूरा काम करता है। अभी आपको भी शनि की ढैया चल रही है। 26 जनवरी 2017 से लेकर 24 जनवरी 2020 तक रहेगी। वर्तमान में राहु में शनि का अंतर जो 7 अप्रैल 2019 तक है। ये युति आपको अपने पुराने कर्मों के फल की वजह से आपके खुद के भी जेल जाने के योग पूरे अभी बन रहे हैं। बिल्कुल जैसे साधु संन्यासी कैसे बन जाते हैं कि मैं कोई ऐसा काम करता ही नहीं था। जनवरी 2020 तक आपका बर्बादी का पूरा योग बनता है। आप अगर चाहें तो आबाद हो सकते हैं। इतनी बड़ी ज़िंदगी की आपने गलती की है जिसका खामियाजा आपके पिता भोग रहे हैं। प्रार्थना करिए पिता के लिए। एक आदर्श बेटे बनना है, आदर्श आपको भाई बनना है, एक आदर्श व्यक्ति बनना है और खूब मेहनत करनी है और पिता की टैक्सी को चलाने का आपको प्रयास करना है। आप अपनी ज़िंदगी में नो डाउट का, कामयाब होंगे। आपके पिता की कुंडली जितनी डैमेज है उतनी कुंडली आपकी अच्छी है, लेकिन आपने उसका गलत फ़ायदा उठाया। जैसे बहुत सारे लोग कहते हैं कि रईस बाप की बिगड़ी औलाद, ऐसा हमने कई बार सुना है। तो आपके पिता ने बहुत मेहनत की है, रईस तो बने नहीं, लेकिन आप ज़रूर बिगड़ गए। ऐसे कर्म जब आपको पता है कि आप इंग्लैंड जैसे देश में हैं, ड्रग्स का कारोबार करते हैं, आपकी क्या हालत हो सकती है, आपने कभी कल्पना भी नहीं की होगी। लेकिन आप आज से सुधरने का पूरा प्रयास करेंगे। अपनी मां को वो सारी खुशियाँ दीजिए, टैक्सी चलाइए, पैसे कमाइए और अपने पिता के लिए अच्छे वकील से मिलकर जो भी आप मेहनत कर सकते वो करेंगे। साथ में कुछ उपाय बता रहा हूँ जो तत्काल हमें करने चाहिए। आप अपने सबसे पहले जो माता जी हैं वो अपने पति के लिए बगलामुखी साधना करेंगे, जिससे उनकी मां बगलामुखी मां प्रसन्न होकर इनके जेल से छूटने का पूरा योग बनेगा। सात मंगलवार हनुमान मंदिर में लाल त्रिकोणी ध्वजा चढ़ाकर लड्डू का भोग लगाएँ। और इंग्लैंड में तो ये सब बहुत पॉसिबल है, मंदिर है। एकादशी के दिन अपने पूर्वजों के नाम का संकल्प लेकर पानी का घड़का घड़ा भर के मंदिर में रखना चाहिए, जिससे pitra dosh, जो विष दोष आपके पति कुंडली में था, वो कमजोर हो जाएगा। सात शनिवार तक सायकाल के समय पीपल के वृक्ष में आटे का चौमुखा दीपक बनाकर प्रज्वलित करें। हो सके तो पारद शिवलिंग पर कच्चे दूध से कच्चे दूध में तिल मिलाकर अपने पति और बेटे के नाम से संकल्प लेकर रोज अभिषेक करना चाहिए। आप देखेंगे कि बहुत जल्दी बेटा भी ठीक होगा और पति भी घर लौट आएँगे और अगली बार जब मैं लंदन आऊँगा तो आप सब मुझे सब परिवार मिलने भी आएँगे। यह था इनके जन्म कुंडलिका का विश्लेषण। आप अगर किसी और तकलीफ से गुजर रहे हैं तो मैं करूँगा आपकी समस्याओं का समाधान। आप हमारे बाकी वीडियोस को यूट्यूब पर जाकर देख सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए जोधपुर कार्यालय में संपर्क कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। मुझे अपनी वाणी को यहीं विराम देने के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार और प्यार भरा आशीर्वाद।
स्वागत करें महालक्ष्मी का इस अक्षय तृतीया पर अक्षय लक्ष्मी साधना द्वारा। आप भी सौभाग्य प्राप्त कर श्री संपन्न बनना चाहते हैं तो आगामी अक्षय तृतीया के पावन अवसर पर संपन्न करें संपूर्ण भाग्यवर्धक लक्ष्मी साधना, जिसे परम पूज्य Gurudev Suresh Shrimali जी के सानिध्य में आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र के विद्वान पंडितों ने निर्माण कर खोले हैं आप सभी के लिए सुख समृद्धि के द्वार। इस संपूर्ण अक्षय लक्ष्मी साधना में आप पाएंगे प्राण प्रतिष्ठा युक्त अभिमंत्रित पूजन सामग्रियां। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 0291-2432625, 9829026625, 8955896625।
संपर्क करें nine seven seven nine eight zero one zero three two eight six two.